हेलो फ्रेंज, वेलकम तू माई चैनल अब्दुलेड्यू केर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम स्टैनेट सेकेंड इंग्लिश का चैप्टर नमबर 1.2 आक्टिविटी टाइम का आज हम एक्स्परनेशन देने वाले हैं तो दोस्तों अभी तक आपने मेरे इस चैनल अब्दुलेड्यू केर को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकोन भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे ऐसे ही लेटेस वीडियो की अप्डेट्स आप तक पहुँँ सके तो दोस्तों ह हमारे चैप्टर है चैप्टर 1.2 अक्तिविटी टाइम अक्तिविटी में कोई भी चीज हम करते हैं कोई भी न्यू थिंग तो उसे हम अक्तिविटी कहते हैं कुछ चीज हम नया करते हैं कुछ चीज हम करते हैं तो उसे अक्तिविटी करते हैं और टाइम में समय अक्तिवि है तो goog फोर्स्त यूढनाय को डोजन की जोडियां बनानी आपकी फ्रेंड्स के सब्सक्त है ऊहां करने से पहले आपको प्या चाणने कंग को आपको card है first card और second card तो ये है इसको क्या बोलेंगे हम ये है हमारा pink card a e i o u जिसमें ये letters है ये है pink card और ये बागी सारे letters जो है वो है कौन सा card वो है blue card तो ये दो card है ये समझ लेंगे तो आप अपना पुरा game खेल सकेंगे तो close your eyes पहले आपको अपने eyes close करने है दोनों जन को now one of you put your finger on any letter on the blue card तो आप अभी दो जन हो right आप ओ और आपका friend हो तो suppose आपको क्या करना है दोनों जन को हाके बन कर देनी है अभी दो card है तो आपको आपकी एक friend को क्या करना है आपको आप बन करकर now one of you put your finger on any letter of the blue card तो पहले आपको क्या करना किसी एक letter पर आपकी उंगली रख देनी है और वो letter को छुपा देना है blue card पर blue card कौन सा है very good यह वाला blue card है तो आपकी किसी एक जनको blue card के कोई एक letter कोई एक alphabet पर अपना finger रखना है यानि कि उंगली रखनी है और वो letter को छुपा देना है पर आखे बंद होनी चीए दोस्तों third है हमारा third rule है third rule जो है हमारा now your partner will put the finger on any letter on the pink card और अभी जो आपने तो अभी blue card पर finger रख दिया आख बंद कर पर अभी आपका जो friend है उसको क्या करना है आख बंद करकर अपनी भी कोई एक उंगली किसी एक letter पर रखना है वो भी pink card पर आपने blue card पर रखा था और आपके friend को किस card पर रखना है pink card पर रखना है very good pink card पर pink card पर आपके friend ने रख दिया है open your eyes fourth है हमारा open your eyes अब आप दोनों को आखे खोलनी है अभी fifth rule है हमारा now each one of you has one of the alphabet तो अभी आपका भी एक alphabet है और अपने friend का भी एक alphabet है suppose आपने हाथ रखा था G वाले पर G और आपके friend में रखा थ A पर हाथ O पर हाथ कौन से letter पर हाथ रखा था आपके friend ने O letter पर कौन से letter पर O letter पर तो आपने किस पर हाथ रखा था G पर और आपके friend ने O पर रखा था तो अभी आपने आखे खोली और आपने देखा अपना letter आपका letter G है आपका friend का letter O है तो अभी देखो अभी तुम दोन दोनों के मिला के 7 write as many words as you can which have both the letters you picked तो आपको words बनाने हैं ऐसे word ऐसे शब्द बनाने हैं ऐसे शब्द बनाने जिसमें आपने दोनों जो letter choose किये वो आने चीए जैसे कि suppose मैं एक example देता हूँ आपने चुना G, आपके friend ने चुना O, तो अभी आपको ऐसा word बनाना है ऐसे आपको words बहुत सारे बनाने जितने आप बना सके उतने word आपको बनाने, जितने बन सके उतने word आपको बनाने हैं, पर word कैसे बनाने, आपने जो दोनों letter चुने हैं, आभी आपका एक letter आपके friend का एक letter, दोनों का मिला आपको ऐसा word बनाना है दोनो लेटर वो word में आने चाहिए वो शब्द में दोनो वर्ड आने चाहिए दोनो अल्फवेट आने चाहिए तो आपका है G और आपकी friend का है O तो आप ऐसा word बनाना आप बनाना goat G-O-A-T goat गोट याने की बकरी तो दोस्तों अभी गोट यानि की बकरा होता है तो G-O-A-T गोट तो गोट अभी गोट ये वर्ड में G भी आता है O भी आता है ऐसे आपको different words बनाने हैं जैसे की D अभी आपने G चुना था और आपके friend ने O चुना था और आप कौन सा word बनाओगे D-O-G Dog तो इसमें आपका G भी आएगा letter और आपके friend का O भी आएगा इधर आप देख सकते हो इधर G भी है O भी है और गोट में भी G है और O है आपको ऐसे words बनाने जिसमें आपने चुना है वो word आना ही चीए आपका भी word आना चीए आपके friend का भी दोनों word आनी चीए ऐसे आप जितने word बना सकते हो वैसे आपको word बनाने है तो एक मिनट ये जो words दे ऐसे आपको जोडी बनानी है इधर आप देख सकते हो ये जोडी है ये pair है SITC, FISH, FISH, ISES GOT goat, DOG dog, FROG frog, BAT bat, TALL, TABLE table तो इस तरह से अभी B है हमारा think and answer सोचना है फिर answer देना है तो चलिए ये conversation को पढ़ लेते हैं ये बातशीत को पढ़ लेते हैं teacher, good morning children अभी teacher क्या बोरी है good morning children बोरी है children भी बोलेंगे good morning teacher teacher, what is your name teacher बोलेगी तुमारा नाम क्या है तेजल बोलेगी my name is तेजल teacher, अभी teacher क्या बोरी है what is the first letter of your name अभी आपका नाम है suppose तेजल तो आपका first letter क्या होगा तेजल अभी बोलेगी my first letter is T तो तेजल का first letter क्या है T उसके नाम का first letter है तो teacher what is the last letter of your name तो last letter क्या रहेगा L, तो last letter L रहेगा तेजर के तो what is your name तो last letter पूछ लिया, टीजर ने और first letter पूछ लिया तीजर, how many letters are there in your name तो अभी कितने letters है, कितने alphabet है तुमारे name में T, E, J, A, L तेजर, तो तोटल कितने हो गए, टेजर ने बोला 5 तो टेजर ने right answer दिया है तो टेजर, टेजर tell any words that begin with the first letter of your name तो first letter, टेजर ने बोला कि ऐसा एक word बचाओ जो तुमारे first letter से तुमारे नाम का first letter से वो word शुरुआत हो तो अभी टेजर के नाम का first letter क्या है T है, तो हमें ऐसा कोई word बनाना है जो T से start हो तो वो word है T-I-G-E-R tiger, तो दोस्तों समझ गए आप, तो दोस्तों यही था हमार activity time, इसमें हमने words के बारे में सिखा और letter और alphabets के बारे में सिखा, तो दोस्तों अगर आपको ये video अच्छी लगती है तो वीडियो को आपको like करना और आप दोस्तों वीडियोस खुद देख लेते हैं पर अपने friends को share नहीं करते अगर आप ये video अपने friends को share करोगे तो आपके friends की भी help हो जाएगी और friends भी अच्छे marks लाने लगेंगे और आप भी scholar, आपके friends भी scholar तो प्लीज आप ये video को like कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने friends circle में share कीजिए तो अगर वीडियो अच्छे लगता है तो चैनल को subscribe कर लेना थैंक्स वर वाचिंग डिस वीडियो लाइक, share, subscribe to my channel अब दो लेडियो केर